दिखा रहा है तो वो सिर्फ एक नाम है और वो नाम है Elvish Yadav, BIGG BOSS 2 के विनर और इसके साथ ही साथ पहले वाइल्ड कार्ड विनर।
जी।
आप भी गए होंगे जब बिग बॉस में तो सोच के गए होंगे मतलब वाइल्ड कार्ड हूँ मैं तो जीतूंगा नहीं जीतूंगा, था एक कोई थॉट?
नहीं, मतलब मैं ये सोच के नहीं गया था कि मेरे को जीतना है, मैं बस इंजॉय करने गया था, क्योंकि ये मेरे लिए ना काफ़ी नया एक्सपीरियंस था।
हम्म।
मुझे किसी रियलिटी शो ने बुलाया पहली बारी कि आप इसमें आओ, और बिग बॉस मैं थोड़ा बहुत देखता भी था, तो मुझे बस एक्सपीरियंस करना था।
हम्म। हम्म।
मुझे, मैं ये नहीं सोच रहा था कि मुझे जीतना है हारना है, बस इंजॉय।
नहीं, आपको लगा था कि आप ऑलरेडी यूट्यूबर हैं, आप बहुत फेमस हैं, बिग बॉस जाने का मकसद और ज़्यादा फेमस होना था, जीतना? आप कह रहे हैं नहीं मौज मस्ती के लिए गया था। आप शो में ये भी बताते हैं कि आपकी इनकम कितनी है, आप कितना कमा लेते हैं, और उसके बाद आप वहाँ जाते हैं तो उससे डबल पैसे में गए। आपको नहीं लगा अरे मेरे पैसे अच्छे खासे आ रहे हैं, मैं वहाँ चला जाऊँ फालतू? आपने एक दो बार सैड मूड में भी रहे, अरे अच्छा खासा हमारा चल रहा था यहाँ, आपने बोला भी था ये बात, बढ़िया चल रहा था बाहर हमारा, क्या जरूरत थी अंदर आने की?
नहीं, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में होता है, जैसे एकदम से घर बंद है, वो ना कोई फ़ोन है ना कोई अपने लोग हैं, उन्हीं के चेहरे देखने रोज़, तो ना वो जाता है अंदर से फीलिंग आती है कि यार ये कहाँ फंस गया मैं, अपना सही तो चल रहा था बाहर और पैसे वूसे भी सही कमा रहे थे।
हम्म।
वहाँ पे थोड़ा कम था, वहाँ जीत, जीता मैं वहाँ पे 25 लाख रुपए, तो तब तक नहीं सो-, मतलब मैंने सोचा था कि मैं जीतूंगा 25 लाख रुपए आएंगे, बट ये मेरे दिमाग में था कि यार कहाँ फंस गया मैं, पैसे मैं वहाँ भी कमा रहा था, पर वहाँ पे थोड़ा स्ट्रेस भी था, मेंटल स्ट्रेस।
हाँ, पैसे कम थे। हाँ। हम्म। तो आपके साथ तो लोग बोल रहे बेनिफिट था, आपके साथ वो आपका अभिषेक वो साथ में था, एक ब्रो कोड चल रहा था आप लोग का, तो आपके लिए तो फिर भी इजी था, आप देर में गए, 25 लाख आप ही ले गए।
जी। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है, मैं बताता हूँ, जो आप कह रहे हो ना अभिषेक वाली बात बिल्कुल सही बात है वो, बट आज तक कोई वाइल्ड कार्ड नहीं जीता था पिछले स-, मतलब 17 सालों से चल रहा है बिग बॉस।
हम्म।
मैं गया और मुझे भी लग रहा था कि शायद मैं ना, ना जीतूं, क्योंकि पब्लिक जो है वो स्टार्टिंग से देखती है कि कौन कितना रिलेटेबल है, कौन कित-, कौन कितना इम्पैक्टफुल है, तो कम टाइम में इम्पैक्ट डालना इज़ हार्ड।
हम्म। हम्म।
जो पब्लिक को लगा कि हाँ एल्विश ने डाला इम्पैक्ट, इसलिए उन्होंने मेरे को जिताया।
क्योंकि आप स्टार्टिंग में गए थे, आप तो पीछे पड़ गए थे, वो कौन शख्स था दूसरा कि मैं तो उसको परेशान करने आया हूँ, मैं तो उसको परेशान करने आया हूँ, तो वो अविनाश के लिए आपका जो रुख था, तो यानी आप अब सोच के गए थे कि मुझे यहाँ मस्ती करनी है, तो आपने कोई मतलब बहुत बैलेंसिंग गेम जो अभिषेक के लिए कहा जाता है वैसा आपने नहीं चला।
नहीं, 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 नहीं। <laughs> अ-, अविनाश था वो। हम्म।
क्या आपको एक पॉइंट पे ऐसा लगा कि मैं फेमस हूँ बाहर या मैं जीत सकता हूँ, तो अब मैं थोड़ा सीरियस वे पे खेलता हूँ?
जी।
आप बदले या आप जो सोच के गए थे उसी सोच के साथ खेल रहे थे?
नहीं, मैं कुछ सोच के भी नहीं गया, मैं ऐसे ही चला गया कि एक घर है उसके अंदर ये लोग रहते हैं और मुझे बस इनके साथ रहना है। अब जैसा मैं बाहर हूँ वैसा ही मैं अंदर था, और मैंने ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचा कि भाई इतनी फ़ैन फॉलोइंग है वो तो वोट देगी, मुझे सीरियस बन के रहना है, यहाँ पे कुछ गलती ना हो जाए।
हम्म।
मैंने वहाँ गलतियाँ भी करी, मैंने एक्सेप्ट भी करी, बट कभी ये नहीं सोचा कि थोड़ा फेक बन के दिखाऊं या फिर प्रिटेंड करूं कि मैं तो बहुत अच्छा इंसान हूं या फिर मैं तो बिल्कुल पॉजिटिव हूं। जो है बाहर वो अंदर था।
हम्म और आप अपने अपनी चीज़ों को बहुत अलग ढंग से कहते थे, लाइक आप उर्फी जब आई और आपने उसने पूछा कौन से कपड़े मैं पहनूं जो तुम, तो आपने सूट को कहा। उसके बाद एक और यूट्यूबर अंदर एक लड़की थी, आपने उसके लिए कहा कि तुम्हारे पास लोअर ना है। तो आप मतलब महिलाओं और लड़कियों के लिए इस तरीके के कमेंट, हालांकि मैं तो सोच रही थी कि मैं भी सूट वूट पहन लूं, क्या पता एल्विश मुझे भी टोक दे।
नहीं नहीं नहीं, मैं बताता हूँ, आपने शायद पूरा नहीं सुना। मैं उनको बोलता था कि मैं तो कौन ही हूँ तुम्हें ये सब कहने वाला, तुम्हारा जो दिल करे वो तुम पहनो, बट एज अ फ्रेंड, जैसे मुझे पता है कि मान लो कोई ऐसे बैठी है लड़की या फिर थोड़ा गलत पोज में बैठी है, मेरा सिर्फ पोज से था मतलब कि आप इस पोज में बैठे हो तकिया लगा लो, क्योंकि कोई बाहर का देखता है वो तुम्हारे बारे में अच्छा ना सोचे तो मुझे अच्छा नहीं लगा क्योंकि मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ।
हम्म हम्म
सो उस केयरिंग के चक्कर में मैंने बोला, ना कि पॉइंट आउट करने के लिए कि तूने गलत कपड़े पहने, ये पहने, वो पहने, वैसा कुछ नहीं था।
हम्म तो एल्विश मतलब ज़रूरी है सूट वाली लड़की ही पसंद करे अपनी लाइफ में, या वेस्टर्न पहनने वाली भी एल्विश को पसंद आ सकती है?
नहीं, मेरी जो सिस्टर है वो खुद वेस्टर्न पहनती है, तो मुझे ऐसा कोई इशू नहीं है किसी भी ड्रेस कोड के साथ, किसी भी चीज़ के साथ। बस अपनी अपनी पसंद होती है। जैसे भाई मुझे पसंद है कि मेरे साथ कोई हो, वो वैसे कुछ भी पहने, बट मुझे सूट पसंद है, सूट सलवार में और अच्छी लगेगी वो मुझे, मेरी आंखों से।
हम्म हम्म हम्म
और वैसा कुछ नहीं है कि वो जीन्स पहनेगी तो मुझे ख़राब लगेगी, सब चीज़ें बराबर है, बट वो मेरी एक पर्सनल चॉइस है कि वो पहने तो और सुंदर लगेगी।
और सुंदर लगेगी। अच्छा, आप जैसे <clears throat> आपने बहुत बार ये कहा कि आप जिस तरीके से काम करते हैं ये आपका अपना अंदाज़ है, है ना, आप रोस्ट करते हैं लोगों को, और गलती गलती में आपको यह शायद उस समय यह आभास ही नहीं था कि आप सलमान खान के पास चले जाएंगे उनके शो में, और भाई साहब उन्हीं को पहले रोस्ट करके उन्हीं के शो में चले गए।
जी।
तो आपको ये नहीं लगा कहीं हाथ ऊपर करते समय जब फाइनल अनाउंसमेंट हो रहा था सलमान खान को याद आ जाए यही बंदा था, इसी ने रोस्ट किया था, ना कर रहे इसका हाथ ऊपर?
नहीं नहीं, मैंने ऐसा कुछ नहीं सोचा। अगर ऐसा सोचना होता मैं जाता ही नहीं।
हम्म
कि मैंने 2020 में रोस्ट करा था, उनका नहीं, मैंने काफ़ी लोगों का करा था, मैंने महेश भट्ट का भी करा था, वो, वो भी आए थे अंदर। पूजा भट्ट को तो मैं मतलब उस टाइम पे नहीं जानता था कि क्या सीन है क्या नहीं है, उनको नहीं करा मैंने। बट ये वाली चीज़ मैंने नहीं सोची कि सलमान भाई ये सोचें कि भाई ये तो मेरा रोस्ट कर रखा है इसने और मैं इसका हाथ ना उठाऊं, ऐसी मुझे उनकी कोई आंखों में नफरत भी नहीं दिखी, तो सब चिल था।
हम्म हम्म वो कौन सा दोस्त लेकर आए आप घर से?
कौन सा दोस्त लेके आया?
हम्म जो आपके साथ हमेशा रहने वाला, मनीषा रानी तो नहीं है उसमें?
नहीं, सभी हैं, अभिषेक है, मनीषा है, बेबिका से भी बात होती है मेरी, और अविनाश का बर्थडे था कल, वो बुला रहा था, मैं जा नहीं पाया, और पूजा जी से भी मेरी बात होती है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि अ, किसी से दोस्ती ख़त्म करके आया हूँ, जो है वो है।
हम्म अच्छा, जब आप आए थे शो में तब तो किसी को पता ही नहीं था कि आप एंटर करने वाले हैं, आप बाकायदा वहाँ टेस्ट लेने आए थे कैप्टनसी वाला, और उस समय मनीषा ने आपसे पूछा कि आप एल्विश कहाँ से आए हैं, तो आपने बड़ा बढ़िया जवाब दिया था, कहाँ से आए हैं आप एल्विश?
जी। हम्म।
और ये एल्विश नाम सिद्धार्थ से एल्विश कैसे हुआ ये भी बताइएगा।
अ, मैंने उसको बोला था उस टाइम पे साउथ सऊदी अरेबिया, वो वैसे ही मजाक मजाक में बोला मैंने।
हाँ।
और नाम का भी मैं कई बार बिग बॉस में भी मैंने बताया कि मेरा नाम पहले सिद्धार्थ था, फिर मेरे बड़े भाई थे, उन्होंने वो बोलते थे घर पे कि कि चा मतलब चाचा लगते थे मेरे पिताजी उनके, कि वो इसका नाम एलविश रख दो, एलविश रख दो। तो हम जिस गांव में रहते हैं, मतलब जहाँ से बिलोंग करते हैं, वहाँ पे उनको समझ नहीं आया कि ये कैसा नाम है भाई, सही तो है इसका सिद्धार्थ नाम, एलविश तो अंग्रेजों का नाम है।
हम्म।
तो फिर अनफॉर्चुनेटली उनके एक्सीडेंट में एक्सपायर हो गए भाई। तो तब घर वालों ने उनके कहने पे कि उन्होंने बोला था कि एलविश होना चाहिए, तब मेरा नाम चेंज किया।
ऐसा कुछ आप उसमें भाग्य और इन सब चीज़ों में तो यकीन नहीं करते हैं कि नाम बदल लूँगा तो अच्छा यूट्यूबर बन जाऊँगा, ऐसा कुछ बिलीव?
नहीं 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 नहीं, मेरा नाम भी तो देखो ना आप कैसा है, एलविश।
हाँ।
इसको चेंज करके भी कि एलविश करेगा और फेमस हो जाएगा, ये तो कौन ही सोच सकता है।
हाँ। अच्छा, इसके अलावा आप जिस तरीके से आप पूरा बिग बॉस आपने जर्नी जी, उसके बाद जब आप बाहर आए, अब बहुत सारी खबरें आ रही हैं कि एलविश आलिया भट्ट आपको सपोर्ट कर रही हैं, तो आप क्या फिल्म में जाने वाले हैं, आप पॉलिटिक्स में जाने वाले हैं, मन खट्टर के साथ जिस तरह से आपने स्टेज शेयर किया, इतने लोग, क्राउड, तो आपका अपना मन क्या है, मतलब एलविश खुद क्या चाहते हैं, या अभी भी एलविश पैसे चाहते हैं, जहां मोटे पैसे वहां मैं जाऊं?
जी। <laughs> नहीं नहीं, पैसे तो सबको चाहिए, नो डाउट। मैं बहुत ऑनेस्ट रहूँगा इस चीज़ में कि जहाँ अच्छे पैसे दिखेंगे, बट वो काम अगर मुझे पसंद आएगा तो ही मैं करूँगा।
हम्म हम्म हम्म
अभी मैंने ऐसा सच कुछ नहीं सोचा कि मैं बॉलीवुड में जाऊँ या पॉलिटिक्स में जाऊँ। मेरा ये कि गो विद the flow, जो चीज़ें आ रही हैं अगर वो आपको पसंद आ रही है तो वो करो, जो चीज़ पसंद नहीं आ रही उसको हटा दो।
हम्म। तो क्या क्या ऑफर आ गए आपके पास? सुबह चाय पे बैठ के डिस्कस तो करते होंगे, इतनी पूरी लिस्ट है, क्या करें क्या छोड़ें।
नहीं मेरे पे का नहीं नहीं नहीं, आई हैं, काफ़ी चीज़ें आई हैं। एक मूवी भी आई है और काफ़ी रियलिटी शोज़ भी आए हैं और वेब सीरीज़ भी आई हैं, तो उन्हीं का हम प्लान आउट कर रहे हैं कि कौन सी चीज़ हम कर सकते हैं।
हम्म।
अभी स्क्रिप्ट्स नहीं आई मेरे पास, वो भी पढ़ूंगा।
अच्छा, वो जो एलविश हैं पुराने वाले, जो रोस्ट करते थे और एकदम दे गालियों में गालियाँ, जो पुराने एलविश थे, अब जिस तरह से आप बिग बॉस जीत के आए, लाइक आप विनर हैं, एलविश विनर हैं, तो वो एलविश जो एकदम ठेठ हरियाणवी लड़का, उस सफर से अब आप बदले हैं क्या?
जी। हम्म।
यानी वो पुराना एलविश अब दिखेगा, वही गाली गलौज और वही स्टाइल, वही रोस्ट, वो सब आपके अंदर रहेगा, या अब आप इसको ओढ़ के नहीं अब तो मैं विनर हूं, मैं तो ऐसे नहीं कर सकता?
नहीं, मैं जो मैं जिस चीज़ की वजह से विनर बना हूँ वो थी रियलिटी। जैसा मैं बाहर था वैसे ही घर के अंदर था, तो उसी के चक्कर में मैं जीता।
हम्म।
और जो आप गाली गलौज की कह रहे हो वो सब करते हैं आम लाइफ में। अगर आप बाहर निकलोगे आप भी गाली देते होगे किसी ना किसी को आपस में जहाँ बैठते होगे, तो वो तो क्या ही चीज़ चेंज होगी। बट वो ये कि अपनी थोड़ा कंट्रोल किया, आप किसी प्लेटफॉर्म पे हो तो थोड़ा कंट्रोल में कि गाली गलौच अगर वहाँ ना करी जाए, क्योंकि फैमिलीज भी देखती हैं।
हम्म। अच्छा, बिग बॉस में कैसे, मतलब कितना कंट्रोल किया एलविश ने खुद को इस मामले में?
मैंने बहुत कंट्रोल करा, मतलब मेरा थोड़ा था कि मेरे को गुस्सा थोड़ा जल्दी आ जाता था।
और आपने कुछ ऐसा कुछ कहा था अविनाश को, और आपने कहा ये गाली में अगर गिन लेंगे तो फिर गाली क्या होती है, इसको मैं तो गाली में नहीं गिनता।
हम्म। इतना तो मेरे ध्यान नहीं, पर कुछ तो बोला ही होगा मैंने। मैं ना चीज़ें करके भूल जाता हूँ।
आ, किसी किसी का बच्चा करके आपने बोला था।
किसी का बच्चा नहीं वो फ्लो फ्लो में निकल जाती है वो चीज़ हाँ।
<laughs> हाँ, और फिर आप उस पर कायम थे, मतलब उसने कहा कि तुमने गलत बोला तो मेरे बाप पे गए, नहीं मैं तो सही कह रहा हूँ, तुम हो।
<laughs> हाँ।
तो ये ये जो स्टाइल है एल्विश का, आपको लगता है यही पसंद किया?
नहीं।
क्योंकि रियलिटी की आप बात कर रहे हैं कि आप जैसे थे वैसे ही बिग बॉस में थे।
जी।
अभिषेक के लिए भी कहा जाता है वो भी वैसा ही था, आपको आप बाहर से तो जानते थे उसको?
जी।
नहीं, तो वो बाहर भी ऐसा था, अंदर भी ऐसा था, क्योंकि उसके भी जीतने के बहुत चांसेस थे।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
स्टेज पे आपको लग रहा था कि आप होगे, वो होगा, कौन हो सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं बिल्कुल लग रहा था क्योंकि उसकी फैमिली पूरी यूट्यूबर फैमिली है और उसको खूब सपोर्ट था उनका। मेरा तो टोटल मिला के पंद्रह बीस मिलियन था, उनका पचास मिलियन प्लस था।
हम्म।
तो मुझे लग रहा था कि भाई बिल्कुल काफ़ी इम्पैक्ट है उनका सोशल मीडिया पे, तो जीत सकता है।
हम्म। तो ऐसा ट्विस्ट क्या हुआ?
वो पब्लिक जाने भाई, पब्लिक ने वोट करा मुझे तो।
हैं?
जी।
तो जो आप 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 थ्रू आउट आपने कभी गेम नहीं खेला बिग बॉस के अंदर?
जी नहीं।
नहीं खेला, जीतने के लिए कुछ नहीं किया?
नहीं मुझे पता ही नहीं था कि गेम क्या है। मैं पूछता था उनसे कि भाई गेम क्या है अंदर, ये दस पंद्रह दिन मुझे समझने में लगे कि गेम क्या है, तब भी समझ नहीं आया मुझे।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो बोलते थे कि ओपिनियन नहीं देते तुम, यहाँ ओपिनियन देना होता है। तो मैं पूछता था कि भाई कोई पर्टिकुलर जगह है जहाँ पे खड़े होकर ओपिनियन देना है, या फिर क्या करूँ मैं ऐसा जो लगे कि भाई ये भी गेम में है, क्योंकि मैं तो जैसा घर में अपने रहता हूँ, मजाक मस्ती करते रहता हूँ, मैं वही उधर कर रहा था, तो शायद वही पब्लिक को पसंद आया।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ, लेकिन एक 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 कॉन्सेप्ट भी लोगों के दिमाग में है, जैसे पूजा जी, उनको तो ज्ञान की देवी भी बोला गया बाहर कि भाई वो बहुत ज़्यादा ज्ञान, ये गलत, ये सही, वो सही, ये गलत, लेकिन एल्विश ऐसे नहीं दिखे।
हम्म। जी। हम्म।
और जिस तरीके से पूजा का कैरेक्टर था, ऐसे ही कैरेक्टर जीते हैं बिग बॉस में, ऐसा बहुत बार देखा गया है, जो ओपिनिएटेड होते हैं, अपनी बात रखते हैं या सही चीज़ पे सही जगह खड़े होते हैं।
जी।
मैंने आपको देखा, बेबिका का मामला हो, कोई भी रीज़न हो, कोई भी चीज़ हो, जहाँ लड़ाई है एल्विश किनारे हैं, एल्विश बेबिका को भी नहीं बताते भाई तू यहाँ गलत है, यहाँ सही है, ये भी आपका नहीं था।
हम्म।
तो आपने डिफरेंट तरीके का या तो कह दीजिए गेम नहीं खेला जैसा आप कह रहे हैं, फिर आप जीते, तो आपको लगा नहीं कि सब यार ये तो करना पड़ेगा अगर जीतना है, तो आपने ये करने का सोचा नहीं?
हम्म। नहीं नहीं, मुझे ये चीज़ें समझ ही नहीं आती कि अगर मुझे बोला था कि रियलिटी शो है, तो रियलिटी शो का मतलब होता है कि जो रियलिटी है तुम्हारी वही अंदर दिखाना। अगर अंदर जाके मैं चेंज हो जाता कि मैं ओपिनियन देने लगा, क्योंकि मैं मेरे को पसंद ही नहीं ओपिनियन देना।
हम्म।
अगर कोई चीज़ मेरे पास जब तक ना आए, मेरे ऊपर ना आए, वो चीज़ सही है गलत है, मैं उतना नहीं सोचता कि भाई मैं किसी के पचड़े में क्यों पड़ूँ, मैं इस माइंडसेट का आदमी हूँ।
हम्म।
तो उधर भी यही था, अगर किसी की लड़ाई हो रही है, मान लो दो जने लड़ रहे हैं, तो मुझे क्या लेना देना भाई, लड़ो अपने आप सॉल्व करो, जब मेरे ऊपर बात आएगी तो मैं बोलूँगा।
हम्म। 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 अच्छा, जब बिग बॉस से आप निकले थे तब आपने अपने इंटरव्यू में कहा था कि अभी तक आपने अपनी गर्लफ्रेंड से बात नहीं की है, फ़ोन पे बात करेंगे कहीं उसने आपको block तो नहीं कर दिया।
Yes, oh my God, yes.
तो स्टेटस क्या है, क्योंकि लाखों फैंस में लड़कियां भी बहुत सारी हैं, वो ये समझना चाह रही हैं कि एल्विश का स्टेटस क्या है।
स्टेटस ये है कि अब <laughs> ब्लॉक हो गया, खत्म हो गया सब। हाँ खत्म हो हाँ जी।
खत्म, यानी आप सिंगल हैं। अच्छा, तो फिर मनीषा रानी के क्या चांसेस हैं?
मैं मजाक कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, सब सब ठीक है।
आ, मतलब क्या मजाक में क्या था?
<laughs> सब ठीक है, सब ठीक है, कोई ब्लॉक नहीं, कुछ नहीं, सब चीज़ अपनी जगह पे परफेक्ट है।
हम्म। हाँ, तो मतलब आप अभी कमिटेड हैं, तो जितनी लड़कियां आप पे ट्राई कर रही हैं वो <laughs> वैसे ही जैसे मनीषा रानी को आपने बोला।
हाँ जी। वो ना करें प्लीज़ प्लीज़। वो दोस्त है, वो मजाक करती थी अंदर, उसने पता नहीं उन्होंने कितना काटा कितना दिखाया, बट वो जो चीज़ करती थी मजाक मस्ती में, उसके बाद बोलती भी थी कि हम मजाक कर रहे हैं, कभी आप सीरियसली ना ले लें, तो वो ये भी बोलती थी ऐसा कुछ नहीं है, we are friends.
हम्म। हम्म। लेकिन आपने ऐसा स्ट्रेटेजी, क्योंकि बिग बॉस में बहुत सारे ऐसे लोग जो बहुत आगे गए हैं ये प्यार प्यार खेल के, आपको नहीं लगा चलो थोड़ी देर के लिए गेम चला लेते हैं, बाद में देखेंगे चल के?
मतलब मैं इस चीज़ को खेल नहीं मानता कि जब तक किसी के लिए फीलिंग्स ना आए दिल से तो वो क्या चीज़ प्रिटेंड नहीं कर सकता मैं उस चीज़ को, नहीं मैं किसी चीज़ को प्रिटेंड नहीं कर सकता कि जो है वो है, अगर दिल से फीलिंग आएगी तो ही होगा, नहीं तो नहीं होगा।
हम्म।
तो वो चीज़ वहीं पे थी, दिल से फीलिंग मेरी कहीं पे और थी, वो वहीं पे ही थी, जिसके साथ है हम उसके साथ।
हम्म। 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 अच्छा, उसके साथ अभी तक हैं आप?
जी।
और दिल से फीलिंग में तो आपको गाड़ियां भी बड़ी पसंद हैं, दिल से जुड़ जुड़ जाते हैं आप।
जी।
अभी नई गाड़ी ली है आपने
नहीं, टाइम हो गया काफ़ी।
पहले?
जी।
तो अभी आपने गाड़ियों को लेकर भी बहुत कुछ कहा है, और आप अंदर भी आपने घर पे लेकर भी बहुत झूठ बोले, मेरे पास महंगी गाड़ियाँ कहाँ हैं, मैं तो बहुत गरीब हूँ ऐसा। तो ये ये क्यों? <laughs> ये मतलब फिर अगर आप एक तरफ गरीब हैं, दूसरी तरफ आप बड़ी बड़ी गाड़ियों में सामने बैठ के रील बना रहे हैं, तो ये इतना ये ये कैसा एल्विश है? क्या सच्चाई है एल्विश की?
नहीं नहीं, सच्चाई देखो जो है वो है, वो दिखता है मेरी प्रोफाइल पे भी, और जो है मेरे पे भगवान की दया से वो सारी चीज़ें हैं।
हम्म।
बट वो क्वेश्चन ऐसे थे कि बड़ी बड़ी गाड़ी, मैं ऐसे कहता हाँ भाई हम पे कुछ नहीं है भाई, हम तो गरीब आदमी हैं। तो वो वैसे सीरियसली उस वे में नहीं बोला, मैंने बोला कि हाँ भाई नहीं है भाई हम पे पैसा नहीं है।
अच्छा, जब जब बिग बॉस आप गए होंगे तो बहुत सारे टीवी एक्टर, आपने एक एक कॉन्वर्सेशन भी आपका था, टीवी एक्टर्स हैं, पूजा भट्ट हैं, बड़े बड़े लोग हैं, अपन मतलब आप यूट्यूबर थे, लेकिन इतना वो फेम ऐसा है कि आप यूट्यूब के जगत में बहुत फेमस है, बट एक फिल्म अभिनेता या अभिनेत्री या ऐसे टीवी कलाकार, उनकी पॉपुलैरिटी ऐसा लगता है कि बहुत होगी।
जी।
तो जब आप अंदर गए थे, आपके अंदर ये मन में था कि ये ज़्यादा पॉपुलर हैं, अरे हम तो ऐसे ही चले आए, या हम गाड़ी नहीं है, या ये सब उसी का रिएक्शन था, या आपके दिमाग में आया?
जी। नहीं। नो। नहीं, मुझे पता था कि जो पावर ऑडियंस में होती है वो किसी में नहीं होती।
हम्म।
मतलब लोग समझते हैं कि यूट्यूबर है ये तो इसकी लाइफ सिर्फ यूट्यूब तक सीमित है, इसके आगे तो क्या ही जा पाएगा ये। वो चीज़ हमने करके दिखाई और जीत भी आया मैं।
हम्म।
वहाँ पे एक्टर्स भी थे, बहुत सारे तो एक्टर्स ही थे, एक यूट्यूबर भाई था, वो हम जो टॉप टू थे वो दोनों यूट्यूबर्स थे। तो ये समझ लो कि जनता की कितनी पावर है यूट्यूबर्स के साथ, जो कि एक्टर्स के साथ उतनी, क्योंकि हम लोग रिलेटेबल हैं, हम लोग कंटेंट निकालते हैं, उनकी मूवीज़ या फिर जो भी आते हैं उनको स्क्रिप्ट दी जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
खासकर मैं अपने उसमें बताऊं, जैसे उनको स्क्रिप्ट दी, वो वो चीज़ पढ़ के बोल दिया उन्होंने, तो पब्लिक उनकी पर्सनैलिटी से रिलेट नहीं कर पाती। अब जैसे मैं हूँ, मैं व्लॉग्स बनाता हूँ, रोज़ डालता हूँ कुछ ना कुछ, तो उनको पता है कि ये कैसा है, इसलिए वो मेरे से रिलेट करती हैं और मेरे को पसंद करती हैं।
हम्म। हम्म। तो ये सफ़र कब से आपका शुरू हुआ यूट्यूबर वाला?
मेरा हुआ ये स्टार्ट 2016 में।
कैसे?
ऐसे ही।
ऐसे आपने क्या किया है पढ़ाई में, या आपके घर वालों ने ठोक पीट के ये तो कहा होगा बेटा कोई तो सरकारी नौकरी कर लो?
नहीं, सरकारी नौकरी ही मेन मकसद था। मेरे फादर साहब सरकारी जॉब पे ही हैं, he is a government teacher. तो वो भी सोचते थे कि लड़का कुछ हमारा सरकारी जॉब करे, आई ए एस I P S बने। मेरी मम्मी पीछे पड़ी रहती थी, तू एक बार बैठ जा, तेरी कुंडली में लिखा है तो यूपीएससी क्लियर कर जाएगा, तू बैठ तो जा।
तो मैं नहीं बैठा। पहले घर वाले कहते थे कि इलेवेंथ में साइंस ले, आ, हमें हमारे घर से एक डॉक्टर चाहिए, एक नाम के आगे डॉक्टर लगेगा तो हमारी थोड़ी हवाबाजी होगी।
हम्म। हम्म।
तो वो भी नहीं करा। मैंने बोला मुझे समझ नहीं आता, मुझे फिजिक्स में मेरा हाथ काफ़ी कमज़ोर था। मैंने बोला कि मेरे से कॉमर्स कर लूँगा मैं ना, सीए बन जाऊँगा, सीए। मैंने सीए का भी पेपर नहीं दिया। फिर मैं सोचता था कि आ, वो बैंक मैनेजर बन जाऊँगा और मुझे महीने के पचास हज़ार रुपये मिल जाएंगे, मैं उसमें बहुत ज़्यादा खुश हूँ। बट फिर एकदम से लाइन चेंज हुई मेरी कॉलेज में। मैं हंसराज कॉलेज से पास आउट हूँ, ग्रेजुएशन कर रखी है मैंने और काफ़ी अच्छे मार्क्स थे मेरे, 94 परसेंट थे मेरे ट्वेल्थ में, तो हो गया मेरा एडमिशन वहाँ पे। फर्स्ट ईयर में फिर मैंने जैसे स्टार्ट करा देखना कि क्या चल रहा है यूट्यूब पे, तो एक एक मिनट की वीडियोस आती थी छोटी छोटी। तो मैं सोचता था, मुझे बहुत मज़ा आता था देख के कि यार ये क्या बढ़िया चीज़ें बना रहा बंदा, कौन है ये, तो मैं भी तो ऐसी बना सकता हूँ। तो मैंने भी उसके देखो देख, बहुत सारे लोग थे उनको देखो देख कि मैं भी कर सकता हूँ यार, ये हंसी दिला रहे हैं मुझे, मैं भी तो हंसी दिला सकता हूँ किसी को।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए ऐसे मैंने स्टार्ट करा।
तो आपको आपके फ्रेंड्स, फ्रेंड, साथ के लोग, घर वाले बोलते थे कि आप फनी हैं, आप हंसी दिला सकते हैं?
यस, मैं सो के उठा ना, आप कभी बाहर मिलोगे आपको हंसाएंगे।
मुझे नहीं दिलाई अभी तक आपने कोई हंसी। अच्छा, तो फिर उसके बाद जो ये सफ़र आप, क्योंकि बहुत सारे ये लोग करते हैं, लेकिन इसको करियर बनाने में, क्योंकि आपको भी स्टेब्लिश उधर होने में वक्त लगा होगा, लेकिन तब तक घर वालों का भी प्रेशर होता है, बहुत सारे लोग हैं जो करना चाहते हैं, लेकिन एक प्रेशर होता है कि नहीं, वो आप जो करना चाहते हैं उसकी डिफरेंट कुछ करना पड़ता है अर्निंग के लिए।
जी।
आपकी अर्निंग तो देर से हुई होगी, तो आप कैसे इस पर टिके रहे और कैसे बढ़ते रहे और कैसे सफलता तक पहुंचते चले गए?
हम्म। नहीं, फर्स्ट ईयर में तो कुछ नहीं था मेरे पे इनकम सोर्स, घर वाले देते थे पैसे, मतलब पर्स में कुछ पाँच सौ पाँच सौ के दो तीन नोट रख के कि इसको चला, बहुत दिन चलाने तुझे।
उस समय गर्लफ्रेंड थी?
नहीं।
हाँ, इतने कम पैसे में।
<laughs> पैसों में थोड़ी आती है गर्लफ्रेंड।
हाँ।
हाँ शायद।
नहीं, फिर भी मतलब।
<laughs> तो पैसे में रखता था, मेरे पे इनकम सोर्स नहीं था। बट एक साल मैंने मेहनत करी यूट्यूब के ऊपर। मुझे पता नहीं था कि मेरा गोल पैसा कमाना नहीं था, मेरा गोल था कि मुझे फेमस होना है और लोग मुझे पहचाने कि ये भी कोई है, और अपना सोशल मीडिया थोड़ा स्ट्रॉन्ग करना था मैंने।
हम्म। हम्म।
तो मैंने पैसा का नहीं सोचा, मैंने फेसबुक पे वीडियोस डालता था मैं पहले बहुत ज़्यादा, फिर नहीं चली मेरी एक भी वीडियो, सारे जीरो जीरो व्यूज़। बट जो मेरी वीडियो कॉपी करके बड़े बड़े पेजेस डालते थे उस पर वो वायरल हो जाती थी और वो मुझे क्रेडिट भी नहीं देते थे कोई भी बड़े बड़े पेज।
हम्म।
मैं उनको बोलता था कि भाई क्रेडिट दे दो, वो मैसेज नहीं देखते थे मेरे। फिर मैंने छोड़ दिया था। मैं और मेरा एक दोस्त था, हम लोग साथ में बैठे थे, हम सोच रहे कि यार ये हो नहीं पा रहा हमसे, रोज़ अपने चुन्नी मुन्नी ओढ़ के खुद ही लड़की बन रहे हैं, खुद ही सारी चीज़ें हो रही है, तो कुछ नहीं हो पा रहा और हम वेस्ट कर रहे हैं अपना टाइम, कुछ और करना चाहिए अपने को, जॉब जॉब के लिए अप्लाई अप्लाई करना चाहिए। उसके बाद फिर हमने एक जाते जाते अपनी एक फेयरवेल वीडियो की गाड़ी में बैठ के सामने फ़ोन लगा के एक वीडियो बनाते हैं, वो वीडियो बनाई हमने और वो फेसबुक पे चली गई, नहीं पता पाँच छः मिलियन चली।
भी मतलब।
<laughs> तो पैसे में रखता था, मेरे पे इनकम सोर्स नहीं था। बट एक साल मैंने मेहनत करी यूट्यूब के ऊपर। मुझे पता नहीं था कि मेरा गोल पैसा कमाना नहीं था, मेरा गोल था कि मुझे फेमस होना है और लोग मुझे पहचाने कि ये भी कोई है, और अपना सोशल मीडिया थोड़ा स्ट्रॉन्ग करना था मैंने।
हम्म। हम्म।
तो मैंने पैसा का नहीं सोचा। मैंने फेसबुक पे वीडियोस डालता था मैं पहले बहुत ज़्यादा, फिर नहीं चली मेरी एक भी वीडियो, सारे ज़ीरो ज़ीरो व्यूज़। बट जो मेरी वीडियो कॉपी करके बड़े बड़े पेजेस डालते थे उस पर वो वायरल हो जाती थी, और वो मुझे क्रेडिट भी नहीं देते थे कोई भी बड़े बड़े पेज।
हम्म।
मैं उनको बोलता था कि भाई क्रेडिट दे दो, वो मैसेज नहीं देखते थे मेरे। फिर मैंने छोड़ दिया था। मैं और मेरा एक दोस्त था, हम लोग साथ में बैठे थे, हम सोच रहे कि यार ये हो नहीं पा रहा हमसे, रोज़ अपने चुन्नी मुन्नी ओढ़ के खुद ही लड़की बन रहे हैं, खुद ही सारी चीज़ें हो रही है, तो कुछ नहीं हो पा रहा और हम वेस्ट कर रहे हैं अपना टाइम, कुछ और करना चाहिए अपने को, जॉब जॉब के लिए अप्लाई अप्लाई करना चाहिए।
हम्म।
उसके बाद फिर हमने एक जाते जाते अपनी एक फेयरवेल वीडियो की गाड़ी में बैठ के सामने फ़ोन लगा के एक वीडियो बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
वो वीडियो बनाई हमने और वो फेसबुक पे चली गई, नहीं पता पाँच छः मिलियन चली गई चौबीस घंटे के अंदर।
हम्म।
तो हम चौंक गए कि यार ये क्या हो गया हमारे साथ, ये कैसे चल गई, फॉलोअर्स बढ़ने लग गए फेसबुक पे।
हम्म। हम्म।
फिर हमने एक और डाली, वो भी वायरल हो गई।
हम्म।
फिर हम डालते चले गए, फिर सारी वायरल वायरल वायरल। फिर किसी ने बोला भाई तुम ये क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो फेसबुक।
हम्म।
फ़ोन मेरे घर वालों ने मेरे को दिलाया था, बट जो कैमरा पहला था वो मैं खुद ले आया था।
हम्म।
जी
तो घर वालों को ये नहीं लगा क्या कर रहे हो, तुमको टीचर या कुछ ऐसा आईएएस बनने के सपने देखे थे और कहाँ तुम चुन्नी पहन के नाच रहे हो?
हाँ बोलते थे, बिल्कुल बोलते थे। मम्मी कम बोलती थी, पापा ज़्यादा बोलते थे, क्योंकि पापा जैसे बाहर और ताऊ चाचा में बैठते हैं तो वो बोल टोक देते हैं ना कि यार ये तुम्हारा लड़का क्या कर रहा है, ये चुन्नी उन्नी ओढ़ के वीडियो ऑडियो बनाता है, गाँव में हो जाता है ये वाला।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो उसके लिए बोलते थे कि तू क्या करते रहता है, ये सोशल मीडिया हमारे लाइन का नहीं है, तू भाई कुछ जॉब वॉब के पेपर वेपर फॉर्म वॉर्म भर और अपनी जॉब वॉब स्टार्ट करो, ऐसे बोलते थे।
हम्म। तो जब पैसे आने लग गए, आपने पैसे लेने बंद कर दिए, फिर घर वालों को दिखाया होगा देखो भाई इतना पैसा कमा रहा हूँ, तब उन्होंने कहा होगा हाँ लड़का कुछ ठीक कर रहा।
<laughs> नहीं मुझे याद है मेरे पे फ़ोन आया धीरज भाई का सबसे पहली बारी कि हम इस इस एजेंसी से बोल रहे हैं और हम आपको साइन करना चाहते हैं, हम आपको ऐसे ऐसे स्पॉन्सर कराएंगे, ये कराएंगे।
हम्म। हम्म।
मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि यार क्या चीज़ आ गई स्पॉन्सर वॉन्सर। मैंने बोला कि ठीक है, कह रहे हम तुम्हें ग्रो कराएंगे।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा ठीक है, मुझे तुम्हें पैसा कितना देना है। मैं ऊपर से पूछ रहा कि भाई मेरी तरफ से पैसा कितना जाएगा क्योंकि तुम मेरी हेल्प कर रहे हो।
हम्म।
कहते कि नहीं पैसे तो हम तुम्हें देंगे ना।
हम्म।
फिर मैंने समझ नहीं आया, मैंने कि क्या, कह रहे कि ना ऐसे ऐसे ब्रांड्स आई हैं आपके पास और आपको एक वीडियो का देंगे हम बारह हज़ार रुपये।
हम्म।
तो मैंने कि मुझे करना क्या है, कह रहे आपको बस तीस सेकंड बोलना है।
हम्म।
मैंने कि तीस सेकंड बोलने के मुझे बारह हज़ार रुपये मिल जाएंगे, मतलब मेरे लिए काफ़ी वो था कि यार बारह हज़ार रुपये तीस सेकंड बोलने बोलने के।
हम्म। हाँ।
कह रहे हाँ।
हम्म। हम्म।
तो मेरी दो वीडियो बनवाई और मेरे पे आए चौबीस हज़ार रुपये। मैंने घर पे बताई कि ऐसे ऐसे ना तीस तीस सेकंड बोलने के बारह बारह हज़ार रुपये मिलते हैं मुझे तो।
हम्म।
तो घर वाले भी एकदम से चौंक गए क्योंकि सैलरी सैलरी होती है ना जैसे एक एम्प्लॉय की, तो तीस सेकंड बोलने का तो उनको भी नहीं मिलता।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो घर वाले एकदम से हो गए कि यार ये डकैती वकैती करने लग गया क्या, तो कुछ गलत काम तो नहीं कर रहा जो इतने पैसे आ रहे हैं इतनी इतनी चीज़ों के।
हम्म।
तब पता लगा कि सोशल मीडिया में बहुत पावर है और इसको ग्रो करेंगे तो अपना जो रेट है ये और बढ़ेगा और और ग्रो करेंगे और बढ़ेगा।
हम्म। हम्म।
जितनी जितने फॉलोअर्स, जितनी आपकी इम्पैक्ट है ऑडियंस पे, उतना आपका प्राइस बढ़ता है।
प्राइस बढ़ेगा। लेकिन एक और चीज़ है, जैसे जितने फिल्म स्टार हैं, अगर कभी वो किसी गुटके का या किसी ऐसी चीज़ का प्रमोशन कर लेते हैं जो नहीं करना चाहिए, क्योंकि यूथ आपसे बहुत कुछ सीखता है, तो वो भी बहुत चुन के चीज़ों को करते हैं।
जी।
लेकिन एल्विश गन, गालियाँ, गोली, हर कुछ मिक्स था आपके में।
जी। हम्म।
अब क्योंकि आप और फेमस हो गए हैं, बड़े हो गए हैं, तो अब एल्विश थोड़े बदलेंगे, इन चीज़ों को छोड़ेंगे और ऐसा यूथ जो आपको फॉलो करता है, क्योंकि अभी बहुत सारे ऐसे रील आते हैं।
जी।
अभी कल ही मैंने एक रील डाला जिसमें एक लड़की बाइक पे पीछे बैठ के दो बंदूक से चलाते हुए रील बन रहा है, पुलिस वाले ढूंढ रहे हैं।
हम्म।
फिर तो इस तरीके से लोग ना हो जो आपको फॉलो करते हैं, तो एल्विश उस दिशा में कुछ सोचते हैं क्या कि यूथ को इंस्पायर करते हैं आप?
बिल्कुल बिल्कुल सोचता हूँ मैं कि गलत लाइन में ना जाए। मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई है, बदमाशी के ऊपर मैंने काफ़ी बनाई है कि, और उसमें एंड में मैसेज ये होता है कि इसका अंत गलत है, क्योंकि आजकल छोटे-छोटे बच्चे या फिर 18-19 साल के बच्चे जो ये सोचते हैं कि भाई हम बदमाशी में घुस जाएंगे और हमारा तो टोरा हो जाएगा, तो उनके ऊपर मैंने वेब सीरीज़ बनाई थी जिसके अंदर ये था कि कुछ लोग होते हैं वो एक जॉब करते हैं, उन्हें वो देखते हैं किसी को कि भाई ये तो हफ्ता मांगने आ गया, तो हम ये क्यों नहीं बन जाते, हम गुंडे बदमाश क्यों नहीं बन जाते।
हम्म। हम्म।
बट उसमें उनकी लाइफ काफ़ी पीक पे जाती है, पैसे भी कमाते हैं, सारी चीज़ें, बट एंड में मर जाते हैं गैंग वॉर में, क्योंकि इस लाइन में अगर आप घुस जाते हो तो उसका एंड गलत ही होगा।
हम्म। हम्म।
तो मैं यूथ को यही बोलूँगा, एक तो बदमाशी की लाइन में ना जाओ और मेहनत करके पैसे कमाओ, मतलब किसी और का पैसा खाओगे तो बहुत गलत तरीके से निकलेगा। तो मेरा मानना ये है ना मैं कुछ चीज़ करता और ना मैं सपोर्ट करता कि किसी के पैसे खाओ या फिर हराम की कमाई खाओ।
हम्म। तो जब आप इस लाइन में बढ़ रहे थे यूट्यूब में, जब आपके पास नौकरी नहीं थी, इधर ये चल नहीं रहा है, तब कभी एल्विश का टर्न गलत हुआ और आपने कुछ एक्सपीरियंस किया, कभी कुछ ऐसा हुआ कि आपको लगा नहीं नहीं यार ये रास्ता गलत है, मुड़ जाओ वापस से?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं लगा।
सही रहे आप।
मैं भगवान पे भरोसा करता हूँ, वो जो रास्ता दिखाते हैं मुझे एक्सेप्ट करता हूँ, उसी पे ही बढ़ते रहता हूँ।
हम्म। अच्छा, एक दो चीज़ें और हैं, क्योंकि हमने बात की आप पॉलिटिक्स ज्वाइन करोगे या फिल्म करोगे, अगर एल्विश पॉलिटिशियन बने तो कैसे बनेंगे?
हम्म, जी। जी।
किस आप पहले पसंद किसको करते हैं ये बताइए, और फिर आप कैसे पॉलिटिशियन होंगे?
अगर मैं बना
कोई है आपका रोल मॉडल इस पे?
नहीं, मैं नहीं, मैं ऐसे किसी को एक पर्टिकुलर इंसान को ऐसे रोल मॉडल नहीं मानता कि मुझे पॉलिटिक्स में जाना है तो इसके जैसा बनना है, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म,
मेरा ये मानना है जिस चीज़ से देश का भला होता हो वो चीज़ करो, और वो कोई भी कर रहा हो, किसी भी पार्टी का कर रहा हो, मुझे उससे कोई भी शिकायत नहीं। अगर देश के लिए अच्छा है तो मेरे लिए अच्छा है।
अभी आपको लगता है ऐसे कोई पार्टी आपकी पसंद कि ये पार्टी मैं पसंद करता हूँ, इसकी आइडियोलॉजी मुझे पसंद है?
नहीं, ऐसी कोई पार्टी नहीं है, मैं बस पूल पार्टी पसंद करता हूँ।
अच्छा, अगर कोई फिल्म करना हो तो कोई रोल या कुछ ऐसा आपका ड्रीम कि मैं भी एकदम टशन से आऊं, पीछे दो गाड़ियां उड़ रही हों रोहित वाली फिल्म की तरह?
मुझे विलन का रोल करना है, मतलब विलन का रोल करना है मुझे, मुझे बड़ा पसंद है नेगेटिव कैरेक्टर।
विलन का? हाँ, लेकिन आपका फेस तो इतना क्यूट सा, आप कैसे विलन लगोगे?
वो उनकी सरदर्दी है ना कि बनाओ भाई, <laughs> यही तो चैलेंज है।
हाँ, तो विलन, पुराने वाले विलन या आज के, आज के दौर में तो कोई इतना बढ़िया विलन है भी नहीं।
जी।
आप एल्विश बढ़िया और बड़े कोई विलन हो सकते हैं, तो आपको हीरो के ऑफर आएंगे, नहीं करेंगे आप?
हम्म। नहीं, बिल्कुल करेंगे।
और फिर मनीषा रानी अगर आपके ऑपोजिट हुई तो?
नहीं, बिल्कुल करेंगे। अगर मूवी में वो आमने सामने हो रही है, कोई दिक्कत नहीं मुझे, मुझे क्या दिक्कत होगी।
आप करने को तैयार हैं मतलब?
जी।
और क्या प्लानिंग्स है आपके फ्यूचर में?
सच बताऊं मैं, कोई प्लानिंग नहीं है, जो आ रहा है बस हाँ, वो चीज़ हम कर रहे हैं जो हमें सही लग रहा है, और जहाँ से ये सोच रहे हैं कि अब अपना जो पैसा है जो आया है इसको मल्टीप्लाई कैसे करा जाए,
इस पैसे को कैसे बढ़ाया जाए इसके लिए।
जी।
और और बहुत सारी चीज़ें बिग बॉस के बाद से आप आप पहले ऐसे होता था क्या कि यूट्यूबर थे, आपने एक बार ही इंस्टा पे बोल दिया भाई आज तो यहाँ पर होऊंगा मैं, यहाँ जमावड़ा लगने वाला है, तो वहाँ इतनी क्राउड, इतनी गाड़ियाँ, लोग आते थे?
हम्म।
या बिग बॉस के बाद, क्योंकि अभी मनोहर लाल खट्टर के साथ जब आप मंच पे थे, हजार गाड़ियाँ, तीन चार लाख लोग, तो एक वो भी चल रहा था कि आज के दौर में शायद ही कोई ऐसा हो जो इतनी क्राउड इकट्ठा कर ले।
जी। नहीं, मैं पहले भी करता था, मतलब इतनी नहीं आती थी बट हाँ आती थी, काफ़ी आती थी।
इतनी भीड़ आती थी आपकी सपोर्ट में?
मैंने मीटअप्स करे हैं, मैंने मेरे हिसाब से दस मीटअप्स करे हैं, उसमें बहुत भीड़ आती थी, बहुत पसंद करते हैं लोग मुझे भगवान की दया से। और अभी बिग बॉस के बाद, पहले क्या था, मैं थोड़ा नॉर्थ साइड जो अपने हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, इनमें थोड़ा पॉपुलर था, बट अब बिग बॉस की जनता जो है पैन इंडिया है, तो अब वो ऑडियंस जो मेरी बड़ी है वो हर जगह की है, थोड़ी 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 थोड़ी, तो सब जानने लगे मुझे।
हम्म। ओ टी टी टू, अगर आपको, आपने क्योंकि अभी भी आप यूट्यूब करते थे और अभी भी आपने ऐसे ओ टी टी ही किया, नॉर्मल बिग बॉस से अगर आपको जो टीवी पे आता है, अगर उससे आपको ऑफर आता है तो जाएंगे आप?
जी। हम्म। नहीं, अभी तो नहीं जाऊंगा मैं, क्योंकि अभी घर वालों से काफ़ी दूर था मैं। तीस दिन मेरे लिए बहुत ज़्यादा थे, क्योंकि ना फ़ोन, ना कोई कांटेक्ट, ना आप बाहर जा सकते, तो मेरे लिए काफ़ी दिक्कत हो गई थी कि भाई मैं इतने ज़्यादा दिन तक नहीं रह सकता। और वो डेढ़ सौ डेढ़ सौ दिन का होता है, उसमें तो अभी तो नहीं।
हम्म, अच्छा, वो एल्विश जो बहुत शांत, कभी ऐसे तो आप बहुत हंसमुख हंसाते रहते हैं, आप अपना अलग स्वैग है आपका, लेकिन हमने बिग बॉस के अंदर वो एल्विश भी देखा जो किनारे खोपचे में बैठकर बड़े ऐसे ऐसे करके सैड हो रहा है, तो वो किसके लिए इतना दुख और इतना वो वो आपका साइड क्या है?
जी। नहीं, मैं मम्मी के बहुत ज़्यादा क्लोज़ हूँ।
हम्म।
आप अगर मेरी वीडियोस देखोगे उसमें आपको पता भी लग जाएगा कि मैं कितना क्लोज़ हूँ।
हम्म।
तो उन उनकी याद आ रही थी मुझे काफ़ी ना, जब फैमिली वीक था, मेरे को बताया कि अब फैमिलीज आएंगी, तो मैं वेट कर रहा था कि अब मेरी मम्मी आएगी, अब मेरी मम्मी आएगी, या फिर मेरे घर से कोई आएगा, पापा आए मेरे बाद में, तो उन्हीं के वेट में आया आया नहीं आया, दिन ख़त्म हो गया, मुझे लगा अब नहीं आएगा कोई भी, तो उसका उसकी उदासी थी काफ़ी कि यार कोई नहीं आया मेरे घर से। फिर अगले दिन भी आया आया कोई नहीं आया, फिर ला मतलब सेकंड लास्ट आए, तो तब मैं खुश हो गया कि चलो कोई तो आया।
अच्छा, ऐसे आपको एक्ट्रेस कौन पसंद है?
मुझे आलिया भट्ट पसंद है।
अच्छा, तो उनके साथ मूवी करना चाहेंगे आप?
जी। बिल्कुल करना चाहेंगे।
अच्छा, और एक्टर में कौन पसंद है आपको?
एक्टर में तो बहुत सारे हैं, अक्षय कुमार भी पसंद है, ऋतिक रोशन भी, बहुत सारे पसंद है, ऐसा एक कोई पर्टिकुलर नहीं है।
हम्म, अच्छा, इतने कम एज में इस इस बुलंदी पर पहुंच जाना, कई बार कहते हैं सक्सेस लोग पचा नहीं पाते हैं, आपके साथ क्या है?
जी।
आपको अभी फ़िलहाल जिस तरह से प्यार मिल रहा है, जिस तरीके से लोग आपके चारों तरफ हैं, वो क्या महसूस करा रहा है आपको?
महसूस तो काफ़ी अच्छा करा रहे हैं, पहले भी काफ़ी अच्छा कराते थे, काफ़ी लोग प्यार करते हैं मुझे। और जैसा आपने बोला कि सर पे ना चढ़ जाए फेम, इसको बोलते हैं फेम सर पे चढ़ गया, वो है ही नहीं।
हम्म।
मतलब मुझे फील नहीं होता कि भाई मैं कुछ बड़ा आदमी बन गया और मेरी तो, मुझे तो लोग पूछ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं भाई सबके आगे हाथ जोड़ के मैं वैसा ही हूँ, कुछ मुझे नहीं लगता कि मेरे अंदर कोई चेंज कर सकता है इस चीज़ को लेकर कि भाई अब तू बड़ा आदमी हो गया, अब तू कुछ अलग कर, ये कर, कुछ नहीं ऐसा, मैं वही हूँ जैसा फर्स्ट ईयर कॉलेज में था तब से लेके अभी तक ऐसा सेम।
हम्म। अच्छा, लोगों का बिहेवियर टुवर्ड्स you आपकी तरफ बहुत बदल गया होगा। वो कॉलेज वाला एल्विश, फिर उसके बाद यूट्यूबर वाला एल्विश, अब तो विनर वाला एल्विश, क्या चेंज देख रहे हैं इन पड़ावों में आप?
नहीं, मेरे यार दोस्तों का तो नहीं चेंज हुआ, उनके लिए पहले भी मैं ऐसा ही था, अब भी गाली गलौज ही करते हैं वो मेरे से सेम। बट जो आ, वो हैं मान लो पुराने जो दोस्त भी नहीं थे, पता नहीं मैं बत समझा नहीं पा रहा उसको, जो पहले पूछते नहीं थे, मतलब बातचीत नहीं होती थी जिनसे, वो
हम्म। हाँ। जो पापा को आके भर के जाते होंगे, क्या कर रहा है आपका लौंडा एकदम ही, हाँ, वो आके कहते हैं बहुत बढ़िया किया है आपका, <laughs> क्या शानदार काम कर रहा है, नाम रोशन कर दिया।
हाँ वो लोग भी, वो लोग भी, तो वो लोग अब काफ़ी पूछते हैं कि एक बारी फ़ोटो खिंचवा दो, हमारे भतीजे आ रखे हैं, हमारे भांजे आ रखे हैं, उनके साथ फ़ोटो करा दो।
आपने गुस्सा दिखाया है? जाओ अब ना खिंचा रहा मैं फोटो।
नहीं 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 नहीं, उन्हीं की वजह से ही तो हूँ मैं, उनको कैसे गुस्सा दिखाऊं?
क्यों, उन्होंने तो बहुत रोड़े अटकाए होंगे आपके करियर में, लाइफ में।
नहीं, उन बंदों का नहीं, नहीं, मैं किसी से, मैं फॉरगेट एंड फॉरगिव पर्सन हूँ, मतलब जो हो गया हो गया, भूल जाओ, आगे बढ़ो।
और जब आप रोस्ट करते हैं किसी को तो आप यही एक्सपेक्ट करते हैं दूसरे के लिए भी आपको थोड़ा डर रहता है, अरे सामने वाला नाराज हो गया तो।
डर नहीं रहता मुझे, वैसे सच बताऊं किसी से भी। नाराज़गी एक तो होता है कि भाई गुस्सा, एक होता है नाराज़गी, तो गुस्से से मुझे डर नहीं लगता, बट कोई नाराज़ हो जाता है मेरे से अपना, तो मुझे उसका लगता है कि यार ये मैंने गलत करा।
हम्म, आपको जब आप बिग बॉस से ऑफर आया और आपको लगा अरे सलमान सर के सामने जाना पड़ेगा, कुछ लग रहा था अंदर से कि अरे इनको तो अच्छा खासा रोस्ट किए थे, अब कैसे जाएंगे सामने?
नहीं, एक बारी मन में आया था कि यार रोस्ट करा था मैंने, मैंने कि चलो बुला भी रहे हैं, क्या हो गया, पुरानी बात होगी, भूल गए भूल गए, तीन साल हो गए।
और वो एक लड़की भी थी जिसको आपने रोस्ट किया था, आशिका, तो उसके साथ आपको पता था कि वो आपके साथ ही गई थी, तो जब आपको ये पता चला आपको उसके साथ जाना है, तब आपने पहले सॉर्ट कर लिया कि देखो वो तो सब ना ऐसे था और, अ, शो में मत बोलियो?
आशिका भाटिया जी जी। नहीं नहीं नहीं, वहाँ पे क्या होता है कि जब सेट पे लेके जाते हैं तो ब्लाइंड्स लगाते हैं आंखों पे, दिखाते नहीं है कि कौन है कौन नहीं है।
अच्छा, हम्म, हाँ,
तो हम लोग गाड़ी में मिले थे, गाड़ी में बैठा के जब वो लेके जा रहे थे, कह रहे ब्लाइंड्स हटा लो, तब मैंने देखा था कि अच्छा आशिका।
हम्म,
फिर मैं समझ गया इन्होंने क्यों बुलाया, क्योंकि रोस्ट करा था मैंने उसको।
हाँ,
बट we were normal, बहुत चिल, हम दोस्त ही थे। और ऐसा एक बार भी किसी के मन में नहीं आया, ना उसके मन में ना मेरे मन में कि यार ये तो बुरा है या फिर ये तो बुरी है, बिल्कुल चिल, दोस्ती यारी वाला।
हम्म, हम्म। अच्छा, बिग बॉस में जो आपने पहले से बिग बॉस के बारे में कुछ सुना हो, देखा हो, समझा हो, और जब आप खुद वहां पहुंचे, दोनों में क्या अंतर आपको लगा हो कि अरे ऐसा होता होगा, लेकिन जब आप गए तो आपको महसूस हुआ नहीं नहीं यार ये चीज़ चेंज है बिग बॉस में?
जी। मैं सोचता था कि स्क्रिप्टेड होता है और वहाँ पे तो सारी चीज़ देते हैं, वो तो दारू वारू भी पिलाते हैं।
हम्म,
मैं सोचता था, मैंने सुन के गया था क्योंकि यूट्यूब पे कि भाई बिग बॉस में तो दारू वारू भी पिलाते हैं और सब स्क्रिप्टेड होता है। मैं अंदर गया, ना कोई स्क्रिप्ट मिली, और दारू तो चलो मैं क्या ही पीऊँ, दारू भी नहीं दी वैसे किसी को उनने।
हम्म।
सब रियल, एवरीथिंग वाज रियल।
हम्म।
जी।
और आप वहाँ पे तो आराम से अ, कहते थे बिग बॉस सोने क्यों नहीं दे रहे हैं, थोड़ी देर तो सोने दीजिए, सोने नहीं मिला आपको।
हाँ, ये बहुत दिक्कत थी वहाँ पे। मेन टास्क ये था कि वो है वेटिंग गेम, सुबह उठो, तैयार हो जाओ या मत हो, तुम्हारी मर्जी है, और बैठ जाओ या फिर कुछ करो।
हम्म।
अब एक इंसान कितनी बात करेगा ये समझो ना, मतलब किस किस से कितनी बात करेगा। टॉपिक्स खत्म हो जाते हैं, घर के टॉपिक्स फिर बाहर के स्टार्ट हो जाते हैं, वो भी खत्म हो जाते हैं, फिर ऐसे बैठ जाते हैं वहाँ पे ऐसे करके।
हम्म।
फिर बिग बॉस शाम को टास्क होता, शाम तक बैठे रहो ऐसे ही, और अगर आंख लग जाए तो वो कुकड़ू को बजा देते हैं। तो ये था मेन टॉर्चर जिससे दिक्कत होती थी कि यार ये क्यों हो रहा है, पर सह गए उसको भी।
हम्म। हम्म। तो वहां से आने के बाद तो आप कितने घंटे सोए?
सोया नहीं मैं, मेरे आदत लग गई थी बर्तन वर्तन धोने की। <laughs> जैसे होटल में था मैं तो वो सारा सामान खाने खूने का मैं खुद उठा उठा के रख रहा, तो दोस्त कह रहा है अरे भाई रूम क्लीनिंग वाले आएंगे तो सही, तू क्यों रख रहा है? मैंने कहा यार वो आदत पड़ गई सामान खुद अपनी प्लेट धोने की, ये सारी चीज़ें, तो उस चीज़ से अब तो निकल गया मैं बाहर।
तो इस अभी तुरंत तुरंत आप मम्मी से मिल लीजिए जाके, मिल लिए तो मम्मी को, मम्मी खुश होंगे, हमारा लड़का तो अब तो प्लेट व्लेट भी धो रहा है, कितना काम कर रहा है, अच्छा लड़का हो गया, अब लड़की ढूंढनी चाहिए इसके लिए।
हाँ बिल्कुल नहीं, लड़की तो ढूंढ रखी है ना जी।
ढूंढ रखिए, माँ बाप तैयार हो जाएंगे,
हाँ चिल्ला माँ बाप
सब चिल है। वो किसी बात पे नाराज नहीं हुई मनीषा रानी या कुछ और या कुछ, सब बढ़िया चल रहा है।
नहीं जी।
अच्छा, अ, कोई एक मैसेज अगर आपको देना हो अपने चाहने वालों का, मतलब आपको याद आ रही है, आप रोने वाले हैं क्या?
नहीं नहीं मेरे डकार आ रही थी, अब मारूंगा नहीं ना मैं इधर।
<laughs> तो अगर कोई मैसेज आपको देना हो तो क्या मैसेज किसी को, अपने चाहने वाले को, वो लड़कियां बेचारी जो अभी थोड़ा सा खुश हुई कि आप सिंगल हैं, उनका दिल आपने जो तोड़ा, एक वो मैसेज।
हम्म, किसको? चाहने वालों को। हाँ सॉरी
दूसरा, आप क्या करने वाले हैं, लोग आपको किस तरीके से एक्सेप्ट अभी और करें, उसको लेकर कुछ, और जो आपका दिल कह रहा हो, क्योंकि आप लाइव में कितने खुश होते हैं और आप लाइव हैं, आप कुछ भी बोल सकते हैं आज।
जी। <laughs> वाओ मैं लाइव हूँ, मैं कुछ भी बोल सकता हूँ। मैं बोल रहा हूँ कि जितना प्यार जनता ने मुझे दिखाया, मैं उसके लिए वर्ड्स बहुत कम है मेरे पास। मतलब मैं बहुत बारी सेम चीज़ बोल चुका कि मेरे पे शब्द खत्म हो गए, मैं हाथ जोड़ के बस यही बोल सकता हूँ कि ऐसे ही प्यार दिखाना, ऐसे ही सपोर्ट करना, और बदले में जितना मेरे से हो पाएगा, चाहे एंटरटेनमेंट के लिए या फिर किसी भी जोन में जिससे आप लोगों का भला होता हो, तो मैं ज़रूर करूँगा। Keep loving, keep supporting.
अच्छा, अम, क्योंकि क्या होता है ना, हमारे उधर बहुत हमारे जासूस होते हैं, इधर उधर सब जगह घूम रहे हैं ऑफिस में, तो आप थोड़ा सा अवेयर होके जाना।
Okay
दूसरा ये भी वो बार बार, क्योंकि मैंने गाड़ी वाला सवाल तो आपसे पूछ लिया, लेकिन कह रहे हैं आपने आज एक गाड़ी रिवील की है, ऐसा है क्या?
जी। नहीं, वो रैप चेंज कराया मैंने, मतलब उसका कलर चेंज कराया मैंने जी, रैप करा दिया उसको।
कैसा रैप मतलब? अच्छा, नया गाड़ी नहीं, नई गाड़ी नहीं है वो आपकी, तो फिर ये मतलब आप गलत फैला रहे हैं, फिर लोगों को लग रहा है ये लीजिए आपने नई गाड़ी ले ली, बड़े खुश हो रहे हैं आपके फैन।
नई गाड़ी नहीं है, पैसा नहीं है। नहीं वो तो थी मेरे, नहीं वो तो थी मेरे पास पहले से।